Hello Students, मैं हूं किशोर सर और ये है मेरा चैनल NUCLEOCHEM FORUM। आज के इस वीडियो में हम IONIC EQUILIBRIA इस चैप्टर का थर्ड न्यूमेरिकल सॉल्व कर रहे हैं। थर्ड न्यूमेरिकल में डिफिकल्टी लेवल मैंने थोड़ा सा बढ़ा दिया, ज़्यादा नहीं, 5%। डे बाय डे जैसे जैसे वीडियो मैं अपलोड करते जाऊंगा, मैं डिफिकल्टी लेवल को थोड़ा सा बढ़ाते हुए जाऊंगा, भले वो टॉपिक सेम क्यों ना रहे। बट मेरा आपको ये सजेशन है कि आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। डिफ़िकल्टी लेवल वो तब होता है जब आपको वो न्यूमेरिकल समझ में ना आए। पर भरोसा रखिए, आप मेरे चैनल में हैं तो आपको यकीनन वो सारे numericals आ जाएंगे। मैंने ये बात आपके सामने नहीं रखी, पर मैं आपको एक बात बता देना चाहता हूँ कि IONIC EQUILIBRIA इस चैप्टर में हम टोटल 70 न्यूमेरिकल पढ़ने वाले हैं। यस करेक्ट, आपने सही सुना, it's not a 1 7, it's a 7 0। ठीक है, तो 70 न्यूमेरिकल सॉल्व करने के बाद आप समझ सकते हैं कि परफेक्शन कितना आएगा आपके सॉल्विंग में। और 70 न्यूमेरिकल कंप्लीट मैं सॉल्व करके दे रहा हूं, तो आपको सिर्फ मेथडोलॉजी जान लेना है, समझ लेना है, सीखना है। प्रैक्टिस के लिए और भी न्यूमेरिकल आपके पास में रहेंगे, बट उन्हीं में से रहेगा, ये इसकी गारंटी है। तो बस आपका फोकस होना चाहिए ये वीडियो में जो मैं टेक्निक्स बताता हूँ, जो तरीका बताता हूँ। और आपने शायद एक बात नोटिस नहीं की होगी, पूरे यूट्यूब प्लेटफॉर्म पे मैं ही अकेला एक ऐसा टीचर हूँ जो चैप्टर वाइज इतने सारे numericals आपके सामने लेकर आता हूँ। और भरोसा रखिए, मैं पूरे न्यूमेरिकल सॉल्व करके देने के बाद अगर आपने उनको अच्छे से पढ़े, अच्छे से वीडियोस को पूरा देखे, तो वो न्यूमेरिकल यकीनन आपको भी उतनी ही परफेक्शन से आएंगे। ठीक है, तो ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करते हैं, तो ये बात थोड़ा सा याद रखिएगा। बस आपको करना है प्रैक्टिस, वीडियो को देखना है, उसको बाद में वापस से आपको फिर से सॉल्व कर कर देखना है। नहीं आता है तो वीडियो को वापस से देखिए, कहाँ गलती होती है वो थोड़ा सा फोकस कीजिए। अगर आपने उतना कर लिया ना, सफिशियंट है। ठीक है, तो ये है आज के इस वीडियो का थर्ड न्यूमेरिकल। ओके, अब कहा है a weak monobasic acid 12% dissociated, यानी एक वीक मोनोबेसिक एसिड। अभी आप ही चलो देखो, मैं थोड़ा सा एक हल्का सा थ्योरी पोर्शन बता देता हूँ। वीक को तो छोड़िए, बाद में है, वो आपको पता है। यहाँ पे फिर से एक वर्ड आया है मोनो। मोनो का मतलब होता है सिंगल, और ये जो बेसिक है, ये बेसिक यानी बेस नहीं है, वो एक्चुअली बेसिसिटी है। मोनो का मतलब सिंगल, बेसिसिटी का मतलब होता है total number of H plus ion.
यानी आपके पास में एक ऐसा वीक एसिड है जिसका बेसिसिटी वन है और वीक एसिड है, हो सकता है वो C H three C O O H यानी एसिडिक एसिड हो या फिर और कोई भी, पर वो वीक एसिड जो सिर्फ एक एच प्लस आयन छोड़ता हो, सॉल्यूशन में रिलीज करता हो, ठीक है। तो ये उस वर्ड का मीनिंग हुआ। अब आपको बोला क्या गया है, a weak monobasic acid 12% dissociated, यानी आपको percentage dissociation दिया है। तो percentage dissociation दिया है तो आपने अगर formula देखा होगा तो percentage dissociation के भरोसे पे हम सिर्फ degree of dissociation calculate कर सकते हैं, ठीक है। तो पहला पॉइंट हम लिख देते हैं। चलिए, सो फर्स्ट पॉइंट मैं डायरेक्ट लिखता हूं, degree of dissociation for weak acid. ये लिखना ना भूले, मैंने इसके पहले की वीडियो में बताया आपको। इसे डिनोट करेंगे स्टूडेंट हम अल्फा से, और वो कितना दिया है 12 लिख सकते थे आप, पर हल्का इस न्यूमेरिकल में थोड़ा एक चेंज है, वो क्या है वो मैं आपको बाद में बता दूंगा, ठीक है। सो अल्फा इक्वल्स टू कितना है 12, यहाँ पे परसेंटेज लिखिए, तो अल्फा का डायरेक्ट वैल्यू हम परसेंटेज में जानबूझकर लिख रहे हैं क्योंकि नेक्स्ट स्टेप में क्या चेंजेस करने हैं वो मैंने पहले से ही करके रखा है। अब ये पता कैसे चलेगा, जैसे मैंने आपको कहा प्रैक्टिस करिए, वीडियोस को अच्छे से देखिए, पूरा देखिए, तभी चीज़ें समझ में आएगी, ठीक है। In 0.05 molar solution means आपको अभी क्या दिया है, yes correct, concentration of solution. इसे डिनोट करेंगे स्टूडेंट हम सी से, और वो कितना दिया है 0.05 molar. Okay, then what is the percentage dissociation. Okay ठीक है, फिर से percentage dissociation ही कहा है तो percentage dissociation कैलकुलेट करने के लिए आपको पहले अल्फा का पता होना जरूरी है, तो हम degree of dissociation ही लिखेंगे इन टर्म्स ऑफ परसेंटेज, ठीक है। So degree of dissociation for matter same रहेगा, weak acid, that is equals to what, alpha. अब कंफ्यूजन होता है जब दोनों सिंबल सेम हो, पर अगर आपको दो अलग-अलग वैल्यूज के लिए सेम सिंबल कैलकुलेट करना हो तो हम ऐसे सिचुएशन में क्या करते हैं, सेम सिंबल वो कंफ्यूजन ना हो इसलिए हम इसे 1 एंड 2 से रिप्रेजेंट करते हैं, ठीक है, डिनोट करते हैं। हम इसके बेस में 1 और 2 लगा दिए तो ये हो जाएगा आपका अल्फा 1 और ये अल्फा 2, जो कि आपको परसेंटेज के टर्म्स में कैलकुलेट करना है जो बोला है, ठीक है।
ये हो गया। इन 0.15 मोलर सॉल्यूशन, यानी आपको दूसरा concentration दिया है सेम सॉल्यूशन का, ठीक है, वो भी लिख देते। सो concentration ऑफ solution, देखिए स्टेप बाय स्टेप को समझिए, उसके हिसाब से लिखिए आप तो आसानी होगी। अब यहाँ पे भी सेम सिंबल आ गया, तो क्यों ना हम इसे सी वन कर दे और ये सी टू। ऐसा नहीं है कि आप वन टू किसी को भी लिख सकते हैं, ऐसा नहीं है। ये percentage dissociation इस concentration, इस कॉन्सेंट्रेटेड सॉल्यूशन के लिए है, ठीक है, यानी concentration सॉल्यूशन का ये है और इस concentration में ये percentage dissociation है। और सवाल में पूछा जा रहा है कि ये जो concentration है सी टू कितना है, 0.15 मोलर, इस concentration में percentage dissociation क्या रहेगा, ठीक है। चलिए फिर अभी कैलकुलेट करना है, गिवन डेटा तो फिनिश हो गया। अब यहाँ पे मैं आपको वो बात बताता हूँ जो यहाँ पे मैंने कहा था आपको कि मैं कुछ स्टेप्स के बाद में बताऊंगा। देखिए यहाँ पे ना सॉल्व करने के दो तरीके हैं। सबसे पहला आपको क्या करना है, जो वैल्यू आपको percentage dissociation में दी है तो आप क्या करेंगे, देखिए मैं अभी सॉल्व नहीं करके दे रहा हूँ, मैं एक आइडिया क्लियर कर रहा हूँ कि आप क्या कर सकते हैं, पर वो अगर स्टेप्स करते हैं तो काफ़ी लेंदी हो जाएगा, दो मार्क का न्यूमेरिकल है, इतना स्टेप्स नहीं बढ़ाना है। तो इंस्टीड उसकी जगह पे हम क्या करेंगे कि आप क्या कर सकते हैं पहले वो बता रहा हूँ। आप क्या कर सकते हैं कि सबसे पहले अल्फा का फॉर्मूला रखेंगे आप under root of K upon C, ठीक है। अब इसमें ये जो के है ये वीक एसिड के लिए तो के ए हो गया, dissociation constant के ए। अब आपके पास में के ए का वैल्यू नहीं है, आपके पास में अल्फा का भी वैल्यू नहीं है, पर अल्फा का वैल्यू कैलकुलेट करने के लिए percentage dissociation दिया है। तो आप क्या करेंगे ऐसे में, percentage dissociation से आप अल्फा कैलकुलेट करेंगे, ठीक है। अब अल्फा कैलकुलेट हो गया, concentration दिया है कि ए का वैसे भी ज़रूरत नहीं है क्योंकि दोनों का concentration ही चेंज हुआ है, सॉल्यूशन चेंज नहीं होने की वजह से dissociation constant का वैल्यू तो सेम ही रहेगा। सॉल्यूशन चेंज होता था तो फिर के का वैल्यू भी चेंज हो सकता था, बट यहां पर सिर्फ concentration चेंज हुआ है। तो ऐसे में क्या करेंगे हम कि अल्फा ये इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है अंडर रूट ऑफ सी, ऐसा हम रिप्रेजेंट कर देंगे। तो ये हो जाएगा अल्फा वन सी वन। बाद में नेक्स्ट स्टेप में करेंगे आप alpha two is inversely proportional to C two, फिर वन और टू को डिवाइड करेंगे, उसके भरोसे पे आप अल्फा टू का वैल्यू कैलकुलेट कर लेंगे। अब अल्फा टू का वैल्यू आएगा, कैसे आएगा, तो आप alpha one divide by alpha two करेंगे equals to under root of ये हो जाएगा आपका क्या, C two upon C one. अब ये फॉर्मूले से आप अल्फा टू निकालेंगे। अब अल्फा टू निकालने के बाद में क्वेश्चन में कहा है what is the percentage dissociation, तो अल्फा टू का वैल्यू आएगा, फिर आप उसे हंड्रेड से मल्टीप्लाई करेंगे। तो मेरा सजेशन ये है कि क्यों ना हम डायरेक्ट वैल्यू परसेंटेज में ही रखें, तब जाके percentage dissociation direct calculate हो जाएगा। इसीलिए मैंने यहाँ पे एक स्टेप नहीं बढ़ाई। कौन सी? Percentage dissociation के भरोसे पे पहले अल्फा के वन कैलकुलेट करा, वो नहीं किया मैंने, ठीक है। तो हमें वो नहीं करना है, याद रखिएगा। तो उसमें क्या है, हमारे एक स्टेप बच जाती है, समय बचता है, एग्जाम में इतना समय नहीं होता है। तो चलो अभी मैं जो आपको मेथड बता रहा हूँ उस मेथड से हम सॉल्व करेंगे, ठीक है। सॉरी आपको दिखेगा नहीं शायद। तो अब हम डायरेक्ट रिलेशन लेकर आते हैं। एज we know that क्या कि अल्फा जो है ये इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है अंडर रूट ऑफ concentration को, ठीक है, ये हमने डेरिवेशन में देख लिया था। सो एट concentration C one क्या आएगा student, alpha one is inversely proportional to under root of C one, ठीक है। ये आप अंडर रूट ऐसा भी लिख सकते हैं, वन को नहीं लिखा तो भी चलेगा, खैर वो बड़ा मैटर नहीं है। ये अल्फा वन हो गया, ठीक है, और ये इक्वेशन वन। उसके बाद at concentration C two, C two concentration के वक्त क्या आएगा, alpha two is inversely proportional to under root of C two and equation two. अब क्या करेंगे स्टूडेंट, हम divide equation two by equation one. हम्म, आप ये ज़रूर एक्सपेक्ट कर रहे होंगे यहाँ पे कि मैं वहाँ पर लिखूंगा divide equation one by equation two, पर अगर आपको अल्फा टू कैलकुलेट करना है क्यों ना न्यूमरेटर में वैल्यू रखा जाए। जाने दीजिए, आपका कंफ्यूजन थोड़ा सा बढ़ जाएगा। तो आप जैसे एक्सपेक्ट करते हैं ना वैसे ही लिखते हैं, तो equation one divide by equation two, ठीक है। चलो आप खैर जो आपको अच्छा लगे।
सेम ही आने वाला आंसर क्या होगा, alpha one divide by alpha two equals to, आपको समझने के लिए मैं एक स्टेप बढ़ा रहा हूं। अल्फा वन का वैल्यू क्या है, one upon C one divide by one upon C two, ये अल्फा टू का वैल्यू। डिनोमिनेटर का डिनोमिनेटर न्यूमरेटर में जाएगा, therefore alpha one upon alpha two equals to under root of C two upon C one. अब आपके पास में तो concentration का वैल्यू दिया है, तो क्यों ना हम स्क्वायर रूट को हटा दें। स्क्वायर रूट हटाने के लिए क्या कर सकते हैं आप, आ, हम एक काम करते हैं, इसे लिखते हैं alpha one square divided by alpha two square equals to what, C two upon C one. ठीक है, इतना हो गया। अब अल्फा स्क्वायर टू ये आपको फाइंड आउट करना है, तो राइट वाली टर्म्स लेफ्ट में शिफ्ट कीजिए और अल्फा टू स्क्वायर राइट में शिफ्ट कीजिए। क्या आएगा स्टूडेंट, देखिए alpha two square equals to alpha one square into C one divided by C two. समझे, ये वैल्यू हो गई। अब एक बार स्टेप देख लीजिए, हमने क्या किया, ये जो अल्फा टू स्क्वायर है उसे राइट में शिफ्ट किए तो ये न्यूमरेटर में चला गया, सी वन आ गया लेफ्ट में तो वो न्यूमरेटर में आ गया, और सी टू राइट में न्यूमरेटर में था, लेफ्ट में डिनोमिनेटर में आ गया। ठीक है, चलिए अभी वैल्यू पुट करते हैं। देयरफॉर क्या होगा, alpha two square equals to what, alpha one square. अब अल्फा वन स्क्वायर का वैल्यू ऑलरेडी परसेंटेज में है हमारे पास में, इट्स अ ट्वेल्व, और भूलना मत ये स्क्वायर में है। ठीक है, इंटू सी वन, पहले सॉल्यूशन का concentration कितना है, zero point zero five divided by C two, दूसरे सॉल्यूशन का concentration कितना है, जीरो पॉइंट वन फाइव। ठीक है, अब ये हो गया आपका अल्फा टू स्क्वायर। अब जो नेक्स्ट स्टेप यहां पे हम सॉल्व करेंगे ना, यहां पर दो चेंजेस करेंगे एक साथ, और वो चेंजेस क्या हो सकता है, ट्वेल्व का स्क्वायर, अब वो लॉग से देखने की जरूरत नहीं है, it's a one forty four into zero point zero five zero point one five, ये दो डिजिट, ये दो डिजिट अगर हम शिफ्ट करते हैं तो ये होता है कुछ इस तरह से। ठीक है student, and now alpha two square equals to, अब थोड़ा सा आपको बच्चों वाला कैलकुलेशन करना होगा जो आप कर सकते हैं। ठीक है, फाइव डिवाइड बाय फिफ्टीन करिए, इट्स अ थ्री, चलो ठीक है। So one forty four divided by three, then alpha two square equals to what, अब इसे डिवाइड करिए, थ्री थ्री फोर, थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व है ना, कैरी टू, सो ट्वेंटी फोर, सो थ्री एट ज़ा ट्वेंटी फोर, ठीक है, ये हो गया। एंड देन अल्फा टू, अब क्या करेंगे हम, स्क्वायर हटाएंगे तो ये हो जाएगा स्क्वायर रूट फोर्टी एट, और रूट फोर्टी एट का वैल्यू आपके पास में मैंने रख दिया है, जो कि मैंने आपको इसके पहले की वीडियो में बताया है। लॉग टेबल में सबसे लास्ट पेज पे जाइए, वहाँ पे अंडर रूट के वैल्यूज़ होती है, वहाँ पे फोर्टी एट का वैल्यू देखिए सिक्स पॉइंट नाइन थ्री आएगा। तो आपका, मैं यहाँ लिखता हूँ, ठीक है, तो अल्फा टू का वैल्यू आता है सिक्स पॉइंट नाइन थ्री परसेंट लिख दीजिए, तो दूसरे concentration का percentage dissociation कैलकुलेट हो गया। ठीक है, काफ़ी आसान है, तीन चार स्टेप्स हमने बचा ली है, उससे समय बच गया ताकि दूसरे क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए उचित समय मिले। ठीक है, आप इसे नोट डाउन कर लीजिए। ओके, तो ये है हमारा आज के इस वीडियो का और इस चैप्टर का थर्ड न्यूमेरिकल। ऐसे ही बने रहिए मेरे चैनल के साथ में नेक्स्ट अपकमिंग वीडियोस के लिए, जिसमें आने वाले और वीडियोस में भी और numericals हम पढ़ेंगे। टफनेस के लेवल धीरे धीरे बढ़ाएंगे। और याद रखिए जो मैंने आपको स्टार्टिंग में बोली है वीडियोस में ये बात कि यूट्यूब पे मैं ही वो टीचर हूँ जो इतने सारे न्यूमेरिकल सॉल्व करके दे रहा हूँ। आप कोई भी प्लेटफॉर्म पे चले जाइए, ठीक है, तो इसका मुझे गर्व है, इसलिए मैं बोल रहा हूँ। तो बने रहिए मेरे चैनल के साथ में। Thank you so much.